तो पिछली क्लास में हम लोगों ने वैसे तो पूरी मार्किंग कर ली थी, बस थोड़ा सा मार्किंग का पोर्शन हमारा बाकी है, तो उसको मार्क करके फिर इस चैप्टर को पूरी तरीके से संपूर्णतः तरीके से हम क्लोज करते हैं, ठीक है। तो सॉल्युबिलिटी की डेफिनेशन तो मैंने उसी दिन मार्क करवा लिया था। अच्छा, अब बात आती है कि कौन से फैक्टर्स उसकी सॉल्युबिलिटी को इफ़ेक्ट करते हैं और साथ ही साथ में हेनरी लॉ क्या है। तो पहले तो देखो, मैं हेनरी लॉ का तुमको स्टेटमेंट मार्क करवा रही हूँ। पेपर में टू मार्क्स के लिए बहुत पूछा जाता है, what is Henry law, state Henry law वगैरह वगैरह। तो अगर हेनरी लॉ आता है तुमको लेट से, तो यहाँ से मार्किंग करना है। It states that solubility of a gas in liquid is directly proportional to the pressure of a gas over the solution, इतना। उसके बाद यहाँ से लेकर यहाँ तक। अब जैसे कि तुम जानते हो कि मैंने तुम्हें पढ़ाते वक्त भी कहा था यही सेम स्टेटमेंट कि जो हमारी महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड की टेक्स्ट बुक होती है, उस महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड की टेक्स्ट बुक में ऐसा तुम पाओगे कई दफ़ा कि वहाँ पे जो चीज़ें दी गई हैं उसमें थोड़ा सा वेरिएशन है, ठीक है। जैसे मैंने जब पढ़ाया था तो मैंने एस की जो वैल्यू है एस इक्वल टू मैंने के पी लिखवाया था, याद होगा तुमको। उसके बाद फिर मैंने कहा था कि के का रेसिप्रोकल ले लेते हैं अपन, है ना। फिर रेसिप्रोकल लेने के बाद वहाँ पे मैंने कहा था कि इसको आप हेनरी कांस्टेंट कहिएगा। ये सारी बातचीत मैंने ऑलरेडी पढ़ाते वक्त तुमको बताई है। तो मैंने उस वक्त ये भी एक स्टेटमेंट बताया था कि टेक्स्ट बुक जो होती है उसमें ये चीज़ ना थोड़ी सी डिफरेंट वे में लिखी हुई होती है, ठीक है। वहाँ पे जो उनका लिखने का तरीका हो जाता है वो थोड़ा सा क्या हो जाता है, अलग हो जाता है। ये मैं ऑलरेडी तुमको बता चुकी हूँ। तो उस वक्त मैंने कहा था कि जो के का आप रेसिप्रोकल लोगे, फिर वो रेसिप्रोकल बेसिकली हेनरी कांस्टेंट कहलाएगा वगैरह वगैरह, जो भी चीज़ें तुम्हें बताई वो सब कुछ ट्रू है। बट कैसा है, अगर तुम स्पेसिफिकली अपने स्कूल के बोर्ड्स की तैयारी करना चाहते हो तो ऐसे केस में तुमको अपनी बोर्ड्स की किताब के अकॉर्डिंग चलना पड़ेगा, ठीक है। तुम्हें किसके अकॉर्डिंग चलना पड़ेगा, बोर्ड्स की किताब के अकॉर्डिंग। और बोर्ड्स की किताब जो है वो क्या करती है, जैसा कि मैंने पढ़ाते वक्त बताया था कि ये जो सामने में जो के लिखा रहता है उसी को के एच कह देती है। बेसिकली वो के एच होता नहीं है, बट स्टिल वो उसी को के एच कहती है। मैंने बताया है पढ़ाते वक्त कि S equals to K times of P होता है, हम एस अपॉन के लिख देते हैं और जो वन बाई के होता है हम लोग उसको बेसिकली के एच कहते हैं, याद होगा तुमको, है ना। तो ये वाली जो चीज़ है इसमें थोड़ी सी गलत है।
थोड़ी सी क्या बल्कि बहुत सारी गलत है इसमें तो। अब लेकिन क्या कर सकते हैं, आपको आपकी टेक्स्ट बुक के अकॉर्डिंग जैसा दिया है आपको वैसे ही लर्न करना है। इवन जो टेक्स्ट बुक के अकॉर्डिंग न्यूमेरिकल्स भी बोर्ड्स के लिए ऐसे ही आएंगे, ठीक है। अच्छा, तो अब आगे मार्क करो, वहाँ पे लिखना कि जहाँ पे एस का मतलब सॉल्युबिलिटी है गैस की, किसमें, लिक्विड में। तो यहाँ पे बस लिक्विड लिख देना इतना, ये लिखने की नीड नहीं है। पी का मतलब है pressure of the gas over the solution in bar, ऐसा आपको स्पेसिफाई करने की ज़रूरत नहीं है कि इन बार लिख रहे हैं वहाँ पर। खैर, और के एच तो मैंने तुम्हें बताया था, इसको हेनरी लॉ का कांस्टेंट कहते हैं, ठीक है, बस इतना। ये तुमको अगर हेनरी लॉ के स्टेटमेंट लिखने को आती है, ठीक है, अगर क्वेश्चन आता है कि स्टेट हेनरी लॉ, तो उस वक्त अगर स्टेट हेनरी लॉ ये वर्ड लिखकर आया तो वहाँ पर आपको ये जितना मैंने मार्क करवाया है वो आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा सकता है यूनिट ऑफ के एच, मतलब आपके पास जो हेनरी लॉ का जो कांस्टेंट है, ठीक है, उस कांस्टेंट में उसकी आप यूनिट बताइए। तो खैर, अब जैसे कि मैंने पहले भी बताया है कि अगर आप इसे मोल फ्रैक्शन के टर्म्स में एक्सप्रेस करते हो, ठीक है, क्योंकि हम लोग हेनरी लॉ को किसके टर्म्स में एक्सप्रेस करते हैं, मोल फ्रैक्शन। तुम अगर एन सी ई आर टी भी ओपन करके देखोगे ना तो तुम यही पाओगे कि वहाँ पे भी ये चीज़ किसके टर्म्स में एक्सप्रेस की गई है, in terms of mole fraction, ठीक है, तुम ये पाओगे। तो अगर तुम एन सी ई आर टी ओपन करो और एन सी ई आर टी में अगर इस के एच की यूनिट को अगर चेक करो तो यहाँ पे जो तुम्हारी बुक में जो यूनिट दी हुई है ना, ठीक है, यहाँ पे जो तुम्हारी बुक में जो के एच की यूनिट दी हुई है वो वहाँ पे यूनिट नहीं है, क्योंकि यहाँ तो पूरी तरीके से के एच की डेफिनेशन ही बदल दिया है टेक्स्ट बुक वालों ने। यहाँ तो उन्होंने के एच की डेफिनेशन को सिर्फ के को ही के एच कह दिया, बट बेसिकली वो रेसिप्रोकल होता है। खैर, बट हमको तो टेक्स्ट बुक के अकॉर्डिंग चलना है, तो अगर हम टेक्स्ट बुक के अकॉर्डिंग चलें तो अगर आपको के एच की यूनिट निकालनी है तो आपको एस को और पी को आपस में डिवाइड करना पड़ेगा। एस की यूनिट मोलैलिटी लीटर इनवर्स, और प्रेशर अगर आप बार में ले रहे हो तो बार, एटीएम में ले रहे हो तो एटीएम, ठीक है ना, ठीक है, बढ़िया है। तो यहाँ से ये इसकी यूनिट आ गई। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा यूनिट ऑफ के एच, अगर ऐसा आता है तो आपको इतना लेना है। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको ये आ सकता है कि आपको डिफाइन करना है के एच को। अब आप के एच को डिफाइन कैसे करेंगे, देखिए, तो यहाँ से मार्किंग कि K H is the solubility of a gas in liquid when its pressure over the solution is 1 bar, कि कितनी उसकी सोल्यूबिलिटी है गैस इन लिक्विड में अगर प्रेशर इतना है तो बस ख़त्म, ये तुम्हारा काम है। अच्छा, उसके बाद ये जो क्वेश्चन है एक्सेप्शन ऑफ हेनरी लॉ, पढ़ाते वक्त भी मैंने बताया है कि हेनरी लॉ उन लोगों के लिए एप्लीकेबल नहीं होता, उन गैसेस के लिए एप्लीकेबल नहीं होता जो क्या करती हैं, किसी भी गैस किसी भी लिक्विड में जाने के बाद क्या हो जाए, आयोनाइज हो जाए।
ठीक है, उनके लिए एप्लीकेबल नहीं है, ध्यान रखना। तो यहाँ पे भी उसने दो एग्जाम्पल दिए हैं, एक एग्जाम्पल तो मैंने भी दिया था पढ़ाते वक्त कि अमोनिया जो होती है अगर उसको पानी में छोड़ दें तो अमोनियम आयन और ओ एच नेगेटिव में कन्वर्ट हो जाती है, और अगर सी ओ टू को पानी में आप छोड़ दोगे तो वो कार्बोनिक एसिड बना लेती है। जो H two C O three है ना, इसे कहते हैं हम लोग कार्बोनिक एसिड, ठीक है। तो ऐसे केस में ये जो एक्सेप्शन है हेनरी लॉ के, वो कौन है? Gases like N H three and C O two do not obey Henry law, ठीक है। क्यों नहीं है? बिकॉज, ठीक है, बिकॉज यहाँ लिख देना these gases react with water, ये फिर ये दोनों रिएक्शन लिख देना, ठीक है, बराबर। अच्छा, और अगर वो रिएक्ट कर गई तो ऑटोमेटिकली उनकी जो सॉल्युबिलिटी है, हैव ये जो एन एच थ्री और ये जो सी ओ टू की सॉल्युबिलिटी है वो हेनरी लॉ के अकॉर्डिंग से भी ज़्यादा हो जाएगी। क्योंकि देखो सॉल्यूबल होने का मतलब ही ये होता है कि किसी का किसी दूसरी चीज़ के साथ रिएक्ट कर जाना, कुछ बॉन्ड फॉर्म कर लेना। तो ये है, ये क्वेश्चन आपको ऐसे भी पूछा जा सकता है, what is the exception of Henry law, ठीक है, ये ऐसे भी पूछा जा सकता है। या फिर यही सेम क्वेश्चन तुमको इस तरीके से भी पूछा जा सकता है, वाई गैसेस लाइक, ठीक है, N H three and C O two have higher solubilities, have higher solubilities <clears throat> solubilities than expected by Henry law. मैं पूरा क्वेश्चन लिख नहीं रही हूँ, तुम समझ जाओ, लिख लेना, then expected by Henry law, ठीक है। अच्छा, उसके अलावा ये जो पिंक कलर का बॉक्स दिया है डेमॉन्स्ट्रेशन ऑफ हेनरी लॉ, ये पूछा जाता है कि आप हेनरी लॉ को एक्सप्लेन करिए with the help of an example. Last year की किताबों तक दो या तीन हुआ करते थे एग्जाम्पल, जैसा मैंने नहीं बताया था कि वो जो ऊपर माउंटेन में चढ़ते हैं उन लोगों वाला एक एग्जाम्पल, जो नीचे सी डाइवर्स जाते हैं उनका एक एग्जाम्पल, बट इस साल तुम्हारी बुक में मात्र एक ही एग्जाम्पल है, तो हमको भी वो एक ही एग्जाम्पल पे पूरा फोकस करना है, है ना। एग्जाम्पल या इलस्ट्रेशन ऑफ हेनरी लॉ, ठीक है। कई बार क्वेश्चन ऐसा आता है state and explain Henry law, तो अगर एक्सप्लेन आ गया तो आपको ये लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो जैसा पढ़ाते वक्त भी यही चीज़ बताई थी कि जब सी ओ टू, वो जो कोल्ड ड्रिंक तुम लोगों की नहीं रहती है, जब अपन उस कोल्ड ड्रिंक को पीते हैं तो उसमें टेस्ट आता है, ठीक है। अच्छा, अब ऐसे में वो जो टेस्ट इसीलिए नहीं आता है ये क्योंकि वो जो पर्टिकुलर कोल्ड ड्रिंक का काला पानी या उसका ऑरेंज पानी हमको अच्छा लगता है, वो टेस्ट उसके अंदर डिजॉल्व सी ओ टू की वजह से आता है। तो वो सी ओ टू को भरा जाता है उस कोल्ड ड्रिंक के अंदर, वो भी हाई प्रेशर के साथ, ठीक है। अच्छा, खैर, यहाँ पे लिखना, before sealing the bottle of soft drink it is pressurise with a mixture of air, C O two and water vapour, ठीक है। अच्छा, और उसके बाद आ, यहाँ पे लिखना द अमाउंट, ऐसे the amount of C O two, the amount of C O two dissolved in soft drink is higher than the solubility of C O two under normal condition, ये इतना, ठीक है। अच्छा, और व्हेन द बॉटल ओपन्स तो वो सी ओ टू बाहर निकलती है in the form of bubble, खत्म कहानी, ठीक है। अच्छा डन, ये थी पूरी हेनरी लॉ की मार्किंग। खैर इसके बाद तो आगे तुम्हारी चीज़ें शुरू हो जाती हैं, ये तो मैं ऑलरेडी मार्क करवा चुकी हूँ, इसको आपको करने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, बल्कि ये चीज़ तो मैंने तुम लोगों को बताई भी है कि कई इंडस्ट्रीज़ ऐसी होती हैं जो क्या करती हैं, आप बताओ, आप लोगों का गरम गरम पानी पॉन्ड्स में छोड़ देती हैं, फिर गरम गरम पानी की वजह से क्या होता है, तो ये मैं ऑलरेडी ब्लू कलर का पैराग्राफ आपको समझा चुकी हूँ, वही है, आप चाहो तो रीड कर सकते हो। अच्छा खैर उसके बाद हम लोगों ने ये भी पढ़ा था कि कौन-कौन से फैक्टर्स से सोल्यूबिलिटी अफेक्ट होती है, ठीक है। तो एक्चुअली वो टोटल तीन फैक्टर्स थे। पहला फैक्टर्स क्या था, nature of solute and solvent, एक था टेम्परेचर और तीसरा था प्रेशर। अब देखो ये क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जा सकता है कि what are the factors affecting solubility, कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो सॉल्यूबिलिटी को अफेक्ट कर सकते हैं। तो ऐसे में पहले अगर लेट से ये क्वेश्चन पूछा जाए आपको, या कल को ऐसा कोई दूसरा भी क्वेश्चन पूछा जाए, तो तुम्हारा पता है हमेशा एटीट्यूड कैसा रहना चाहिए। अ, पहले तो सॉल्यूबिलिटी को तुम डिफाइन करना, ठीक है, पहले तो तुम सॉल्यूबिलिटी को डिफाइन करना और डिफाइन करने के बाद लिखना देयरफॉर द फैक्टर्स अफेक्टिंग, ठीक है, ऐसा मतलब तुम्हारा सवाल का ना इंट्रो होना चाहिए थोड़ा सा, डायरेक्ट अपने सवाल पे मत कूद पड़ना। खैर तो पहले पॉइंट में इसका आंसर करते वक्त डिफाइन करोगे, दूसरे पॉइंट में वो स्टेटमेंट लिखोगे the factors affecting solubility are as follows, ऐसा डॉट डॉट करके। फिर फर्स्ट पॉइंट में लिखना नेचर, सेकंड पॉइंट में लिखना टेम्परेचर, तीसरे पॉइंट में लिखना प्रेशर। अगर वन मार्क्स के लिए आया है, जो कि वन मार्क के लिए आएगा नहीं खैर, बट स्टिल अगर मान के चलते हैं वन मार्क के लिए आ गया है, ठीक है, वो क्या है बताओ, वो बस इतना, नेचर, टेम्परेचर और आपका प्रेशर, फिर इंट्रो विंट्रो की झंझट नहीं है। अगर थ्री मार्क्स के लिए आता है तो इतना अपने आप को प्रिपेयर करना। खैर नेचर में हमको ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं है, टेक्स्ट बुक वाले ने तो इस चीज़ को समझाने के लिए इतने दो तीन पैराग्राफ लिख दिए हैं, बट हमको क्या करना है, दो तीन लाइन में इस चीज़ को ख़त्म करना है। केमिस्ट्री में एक ही नियम चलता है, लाइक डिसॉल्व्स लाइक, मतलब डिसॉल्व होने वाला सॉल्यूट और डिसॉल्व करने वाला, ठीक है, सॉल्वेंट, ये दोनों के दोनों कैसे होने चाहिए, सेम नेचर के होने चाहिए। मतलब अगर पहला वाला पोलर है तो वो भी पोलर, दूसरा वाला नॉन पोलर है तो वो भी नॉन पोलर, ये इस तरीके से, ठीक है। अगर ऐसा है तो ही चीज़ें अच्छे से क्या होंगी, डिसॉल्व होंगी। अगर ऐसा नहीं है तो चीज़ें अच्छे से डिसॉल्व नहीं होंगी, बस ये नियम है और बात खत्म हो जाती है। ओके, चलो आगे बढ़ो। अ, एक मिनट, हम्म, ठीक है, अब आगे तो क्या लिखोगे ये कि the compounds with similar chemical character are more readily soluble in each other. बस ये इतना जितना मैं मार्क कर रही हूँ ना ये पिंक कलर से, बस उतना ही। अच्छा, एग्जाम्पल अपन एक दे देते हैं। फॉर एग्जाम्पल में ये N A C L dissolves in water, ठीक है ये, और उसके बाद रुको, बस ख़त्म, बल बस बस ख़त्म, इतना ही, बाकी लिखने की और एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, और उसके अलावा नेक्स्ट जो तुम्हारा पॉइंट है वो ये है, टेम्परेचर पे किस तरीके से इफ़ेक्ट करती है। तो देखो जो टेम्परेचर वाला वर्ड है, कई लोगों को ऐसा लगता है कि घर में क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, शक्कर को चाशनी बनाते हैं, जितना ज़्यादा हम टेम्परेचर रखते हैं उतना ज़्यादा टेम्परेचर रखने से चाशनी उतने अच्छे से डिज़ोल्व हो जाती है, तो टेम्परेचर बढ़ाने से सोल्यूबिलिटी बढ़ेगी, राइट। यही कई लोगों का मानना होता है, बट खैर ऐसा नहीं है, है ना। हर वक्त टेम्परेचर बढ़ाने से सोल्यूबिलिटी बढ़ेगी ऐसा नहीं होता है, ठीक है। अच्छा, तो किस तरीके से बेसिकली डिपेंड इस चीज़ पे करता है कि आप डिज़ोल्व किसको कर रहे हो। तो हमारे केस में हम किसको डिज़ोल्व कर रहे हैं, गैस को। और जब हम किसी गैस को किसी भी पर्टिकुलर, अ, सॉल्वेंट में डिज़ोल्व करते हैं तो वो जो प्रोसेस होती है वो पर्टिकुलर प्रोसेस एक्सोथर्मिक होती है कि एंडोथर्मिक। लास्ट क्लास में मैंने बताया है, मैंने कहा है इस पॉइंट को याद रखना। इवन देखो तुम्हारी टेक्स्ट बुक में भी ऐसा लिखा हुआ है कि वो Le Chatelier's Principle को आप इलेवेंथ क्लास से रिवाइज करके आइए, तो ये सिखाया है। खैर मैं बता देती हूँ, अभी ज़्यादा बहस नहीं करते। जब हम किसी गैस को डिज़ोल्व करते हैं लिक्विड में, तो वो जो प्रोसेस होती है ना डिज़ोल्व होने वाली, ठीक है, वो जो प्रोसेस होती है आप लोगों के डिज़ोल्व होने वाली, वो कौन सी होती है, पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि वो कौन सी प्रोसेस है। वो आपकी, अम, एक्सोथर्मिक प्रोसेस है कि वो आप लोगों की एंडोथर्मिक प्रोसेस है। क्योंकि अगर वो एक्सोथर्मिक प्रोसेस है, ठीक है, अगर वो एक्सोथर्मिक प्रोसेस है तो वो अलग बिहेवियर शो करेगी, अगर वो एंडोथर्मिक प्रोसेस है तो वो एक अलग बिहेवियर शो करेगी, है ना। तो हमने ये चीज़ ऑलरेडी पढ़ी हुई है। तो तुम लोगों को जो क्लास में लास्ट क्लास में सिखाया गया है वो सिखाए हुए को एक बार रिकॉल कर लेना वीडियो में वापस से, और उसके बाद ये आंसर को मार्क करना। बट इस आंसर की मार्किंग में हम ज़्यादा पकड़ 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 नहीं लिखेंगे, ठीक है। हम लोग यहाँ पे एकदम सटीक, हम लोगों को जितना चाहिए हम एग्जैक्टली उतना लिखेंगे, ठीक है ना। चलो, हमारे टॉपिक किस पे बात चल रहा है, हमारा टॉपिक चल रहा है सोल्यूबिलिटी। अब उसने ये नहीं बोला कि सोल्यूबिलिटी किसकी, सोल्यूबिलिटी गैस की भी हो सकती है, सोल्यूबिलिटी सॉलिड की भी हो सकती है। अगर गैस का स्पेसिफाई करके पूछा जाता तो तुम लिख देते टेम्परेचर बढ़ाओगे सॉल्यूबिलिटी घटेगी।
है ना, क्योंकि गैस को जब हम लिक्विड में डिसॉल्व करते हैं तो वो एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस होती है, ठीक है। वो कैसी प्रोसेस होती है, एक्सोथर्मिक। बट यहाँ क्वेश्चन में बोला नहीं है कि किसकी सॉल्युबिलिटी, और क्वेश्चन में जो उसने आंसर दिया है ना वो सॉल्ट के लिए भी दिया है, तो हम भी सभी के लिए देंगे। तो पॉइंट्स बनाना शुरू कर देते हैं, ठीक है। अच्छा, उसमें ऐसा लिखना, K C L dissolves in water by endothermic process, मतलब के सी एल ब्रैकेट में एक पॉइंट लिख देना वहाँ पे, salt dissolves in water by endothermic process. अच्छा, और उसके बाद लिखना नेक्स्ट, मतलब उसी के बाजू में लिख देना कि अगर कोई प्रोसेस एंडोथर्मिक होती है, ठीक है, तो एंडोथर्मिक प्रोसेस के लिए टेम्परेचर का और सोल्यूबिलिटी का कैसा रिलेशनशिप होता है डायरेक्ट। आपको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, हाँ बाजू में लगे तो रीज़न दे सकते हो, Le Chatelier's Principle. आप इलेवेंथ क्लास में पढ़कर आए हो तो आपसे ये एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि आप इस तरीके से डायरेक्ट रीज़न दे दो, क्योंकि ये टॉपिक ऑलरेडी इलेवेंथ क्लास का है। पूरा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है कि बैकवर्ड शिफ्ट, फॉरवर्ड शिफ्ट, ये शिफ्ट, वो शिफ्ट, ये सब समझाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अच्छा, और अगर ज़रूरत पड़ी भी तो इलेवेंथ क्लास में कैसे तुम्हें Le Chatelier's Principle सिखाए थे, बस उसी के बेसिस पे समझाना। खैर, पॉइंट नंबर टू में आते हैं। अ, हम्म, ये कैल्शियम क्लोराइड, ठीक है, ये लिखना कैल्शियम क्लोराइड सी ए सी एल टू, या फिर ये वाला कंपाउंड, ये वाटर में डिसॉल्व होते हैं releasing heat, that is exothermic. मतलब हर सॉल्ट आपका एंडोथर्मिकली डिसॉल्व होगा ऐसा नहीं होता, कुछ एक्सोथर्मिकली भी हो सकते हैं। तो ऐसे केस में टेम्परेचर का और सोल्यूबिलिटी का कैसा रिलेशनशिप होगा, इनवर्स, और ब्रैकेट में लिख देना Le Chatelier's Principle. अगर डिसॉल्व होने वाली प्रोसेस एक्सोथर्मिक है तो सोल्यूबिलिटी और टेम्परेचर इन्वर्सली रिलेटेड होते हैं, अगर एंडोथर्मिक है तो डायरेक्टली रिलेटेड होते हैं। ये हो गया पॉइंट नंबर टू। अब बात हम लोगों की क्या चल रही है, बात हमारी गैस वाली चल रही थी, है ना। हम लोग तो टॉपिक गैस का पढ़ रहे थे, तो गैस वाले टॉपिक के बारे में आपका क्या कहना है। तीसरे पॉइंट में लिखना ये, the solubility of gas in water, ठीक है, इस इस आपकी एक्सोथर्मिक प्रोसेस, ऐसा लिखना कि ये कैसी प्रोसेस है, एक्सोथर्मिक प्रोसेस है। फिर उसके बाद लिखना देयरफॉर, ठीक है, देयरफॉर यहाँ पे लिखना solubility is inversely proportional to temperature, reason दे देना एलसीपी, खत्म। और सॉल्युबिलिटी को एस मत लिखना और टेम्परेचर को टी मत लिखना, पूरी स्पेलिंग लिखना, सॉल्युबिलिटी की स्पेलिंग, टेम्परेचर की स्पेलिंग, नहीं तो समझ में नहीं आएगा ना एस क्या है टी क्या है, खत्म। तो अगर सॉल्युबिलिटी का टेम्परेचर के साथ किस तरीके से वेरिएशन होता है, ये वाले फैक्टर के बारे में अगर उसको चर्चा करनी है या फिर तुम्हें अगर डिटेल देनी है तो ये तीन पॉइंट्स में। बाकी देखो इतने सारे पॉइंट्स तुम्हारे टाइम पास के लिए। हाँ, उन पॉइंट्स से एमसीक्यूज क्रिएट हो सकते हैं जो मैं मार्क करा के दूंगी, बट पहले आंसर को तो मार्क कर लें। खैर, टेम्परेचर हो गया, प्रेशर, प्रेशर भी तो एक फैक्टर है जिसपे सॉल्युबिलिटी का फर्क पड़ता है। तो देखो प्रेशर वाले फैक्टर को अगर समझाने को बोला जाए तो देखो प्रेशर का किसी भी सॉलिड या लिक्विड की सोल्यूबिलिटी पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि जो सॉलिड और लिक्विड होते हैं वो इनकम्प्रेसिबल होते हैं, मतलब प्रेशर लगाने से वो दबते नहीं हैं, राइट। तो ये हो गया तुम्हारा पॉइंट नंबर वन। लेकिन गैसेस की सोल्यूबिलिटी पे फ़र्क पड़ता है, तो किस तरीके से पड़ता है वो हमको लिखना है, तो ये बस एक पॉइंट लिखना है, ठीक है, कि सोल्यूबिलिटी का आप लोगों के साथ कैसा रिलेशनशिप है, डायरेक्ट, ठीक है। अच्छा, उसके बाद लिखना the relationship between solubility and pressure is given by Henry law, ये पॉइंट नंबर तीन। बाकी हेनरी लॉ क्या है उसको समझाने की इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में ज़रूरत नहीं है, बस इतना लिख देना, खत्म। लगे तो ये भी लिखना चाहते हो तो चलो ये भी लिख दो, पॉइंट नंबर चार बना के बस खत्म। तो अगर फैक्टर्स अफेक्टिंग पूछा जाए तो इस तरीके से फैक्टर्स को एक्सप्लेन करोगे। अब देखो इसमें क्वेश्चन क्या क्या पूछ सकता है, क्वेश्चन इसमें ये जो है ना बहुत सारे पूछे जा सकते हैं। कैसे कैसे, सबसे पहली बात, देयर इज, ये जो वर्ड दिख रहा है, there is no direct correlationship between solubility and exothermicity and endothermicity, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है। इस इंपॉर्टेंट लाइन से ट्रू और फॉल्स सीधा सीधा पूछा जाएगा, तो ध्यान रखना। आप लोगों को मैं पचास बार बता चुकी हूँ कि आप किसी भी रिएक्शन को ये देखकर ये कहोगे कि ये एक्सोथर्मिक है या एंडोथर्मिक है, उसके बाद ही आप सोल्यूबिलिटी को बताओगे कि ये डायरेक्टली है कि इन्वर्सली है। आप हमेशा डायरेक्टली होगी या हमेशा इन्वर्सली होगी, आप ऐसा नहीं कह सकते, ठीक है ना। खैर अच्छा, अब यहाँ पे कुछ सॉल्ट्स के नाम दिए थे। अब जैसे हमने कहा कि गैसेस 99% केसेस में एक्सोथर्मिकली ही डिजॉल्व होती हैं, बट जो सॉल्ट होते हैं, ठीक है, वो सॉल्ट, कई सॉल्ट एंडोथर्मिकली भी होते हैं, कई सॉल्ट एक्सोथर्मिकली भी होते हैं। तो कुछ सॉल्ट्स के नाम दिए, जैसे सी ए सी एल टू ये एक्सोथर्मिकली होता है, N H four N O three ये एंडोथर्मिकली होता है, ठीक है। बल्कि ये तो मेरा इतना फेवरेट सॉल्ट है, जब लैब में, केमिस्ट्री लैब में काम करते करते गर्मी लगती थी, हम लोग टेस्ट ट्यूब में इस पर्टिकुलर सॉल्ट को डालकर, पानी डालकर, जहाँ भी अपना पसीना वसीना आ रहा है वहाँ रखते थे, क्योंकि पूरा ठंडा हो जाती थी ये टेस्ट ट्यूब, ठीक है। खैर ये एंडोथर्मिकली, तो आपको ये याद रखना पड़ेगा कि कौन हमारी टेक्स्ट बुक में हमें एक्सोथर्मिक दिए हैं, कौन हमारी टेक्स्ट बुक में हमको एंडोथर्मिक दिए हैं, है ना। टेक्स्ट बुक का एटलीस्ट याद रखो, दुनिया के सारे सॉल्ट याद रखने को कोई तुम्हें नहीं कह रहा है, बट टेक्स्ट बुक का तो कम से कम याद रखो, राइट। अच्छा, उसके बाद जैसे के एन ओ थ्री और एन ए एन ओ थ्री, ठीक है, और के बी आर, ये तीनों के तीनों को तुम मान के चलो कि ये तीनों के तीनों कौन से हैं, एंडो वाले लोग हैं, okay. N A two S O four ये कौन सा वाला है, एक्सो वाला है, आप ये मान के चलो। उसके अलावा N A C L, N A C L नहीं कहाँ गया आपका, सी ए सी एल टू और L I two S O four ये वाला, ये तो मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि एक्सो वाला है।
है ना। अच्छा, के सी एल ये भी कैसा है, एक्सो वाला है। तो एक काम करना, नोट्स की तो मार्किंग देखो पूरी ख़त्म हो चुकी है, नोट्स की मार्किंग, अच्छा एंडो है, सॉरी मैंने एक्सो लिख दिया, नोट्स की मार्किंग पूरी ख़त्म हो चुकी है। अब एक हेडिंग देना नोट, नोट की हेडिंग देने के बाद पहला पॉइंट तो ये लिखना उसमें, ये ब्लू कलर की लाइन। दूसरा पॉइंट उसमें तुम कॉलम बनाना, एक कॉलम की हेडिंग देना एंडो, दूसरे कॉलम की हेडिंग देना एक्सो। जितने एंडो वाले एग्जाम्पल हैं वो एक तरफ लिख डालना और जितने एक्सो वाले एग्जाम्पल हैं वो एक तरफ लिख डालना, ताकि तुम्हें बाद में पेपर में रिवीजन करते वक्त आसानी हो। वैसे मुझे नहीं लगता कि कल को कोई तुमसे पूछेगा, अच्छा लेकिन खैर मान लेते हैं तुम्हें कल को किसी ने पूछ लिया कि why K C L dissolves in water when temperature is decreased, sorry when temperature is increased, मतलब क्यों सॉल्युबिलिटी का टेम्परेचर के साथ डायरेक्ट रिलेशनशिप है। तो ऐसा थोड़ी ना लिख कर आओगे वन लाइन में according to Le Chatelier principle, है ना, ऐसा थोड़ी ना लिखोगे। तो एक काम करना, आज ना ली चाटिलियर प्रिंसिपल को इलेवेंथ क्लास से रिवाइज कर लेना कि टेम्परेचर इंक्रीज करने पर जो हमारा रिएक्शन है वो किस तरह शिफ्ट होता है, फिर in order to shift that compensate हमारी रिएक्शन फिर आगे जाती है। मतलब बेसिकली जैसा आपको सिखाया गया था ली चाटिलियर प्रिंसिपल वैसे का वैसे यहाँ पे लगे तो मैं इसकी एक लिंक यहाँ पे शेयर कर दूंगी इस वीडियो में, ताकि ताकि कुछ लोग जिनको नोट्स कॉपी से देख के समझ में नहीं आ रहा है वो लोग अपना रिविजन कर सकें। खैर यहाँ पे हम लोग इस चीज़ को अब ओवर करते हैं, हमारी कंप्लीट मार्किंग हो चुकी है। एक बार टेक्स्ट बुक को देख लेते हैं कि अभी जो हेनरी लॉ हमने टॉपिक पढ़ा इसकी कोई मार्किंग तुम्हारी बुक में तो नहीं है। खैर किधर है, देखो आपसे मैंने कई बार क्वेश्चन पूछा है ना कि आपको अगर जो चार Colligative प्रॉपर्टीज दी हुई होती है उसमें से सबसे बेस्ट कौन सी होती है मॉलिक्यूलर मास के डिटर्मिनेशन के लिए, तो मैं बताई हूँ बार बार ऑस्मोटिक प्रेशर। तो देखो क्वेश्चन भी है ऑस्मोटिक प्रेशर, रीज़न, तो उसमें रीज़न लिखना, इसकी जो कैलकुलेशंस होती हैं और जो छोटे छोटे स्लाइट वेरिएशंस होते हैं वो बहुत ही easily, slight variations in osmotic pressure is can be easily monitored, उसको आप बहुत ही ईजिली मॉनिटर्ड कर सकते हो। खैर आज की मार्किंग का तुम्हारी टेक्स्ट बुक की मार्किंग के साथ कोई रिलेशनशिप है क्या, एक बार वो देख लेते हैं। देखो ये क्वेश्चन नंबर फाइव पूछा गया, what is the effect of temperature on solubility of solids in water. सिर्फ सॉलिड्स के लिए पूछा और गिव एग्जाम्पल्स भी का है, गैसेस के लिए नहीं पूछा है। वैसे तो टॉपिक गैसेस के लिए आना चाहिए था, बट पूछा उसने सिर्फ सॉलिड के लिए। इसका मतलब मैंने अभी जो तुमसे कहा ना कि दो कॉलम बना लेना, एक को नाम दे देना एंडो, एक का नाम दे देना एक्सो, वो ये बहुत मायने रखता है। तो देखो इसका पहला पॉइंट अब सुनो कैसे लिखोगे, ध्यान से सुनना। सबसे पहला तो ये लिखना कि सॉल्युबिलिटी का, ठीक है, ये जो मैंने ऊपर आपको मार्किंग करा के दी थी ना, वो ब्लू कलर का पॉइंट जो मैंने कहा था नोट्स में लिख लेना, कहाँ गया भाई वो नोट्स वाला पॉइंट, हाँ ये, there is no direct correlationship between solubility, exothermicity and endothermicity. इसको मैं लिख देती हूँ स्टार। तो ये जो स्टार वाला पॉइंट है सबसे पहले तो ये लिखोगे, टारगेट से मत लिखना या नवनीत से देख के मत लिखना इसका आंसर, वो लोग अननेसेसरी इस आंसर को बहुत लंबा कर देंगे। <clears throat> जितना हमारी टेक्स्ट बुक में हम उतना ही जवाब देंगे। स्टार वाला आंसर पहला पॉइंट। पॉइंट नंबर टू, अब सुनो क्या लिखोगे। पॉइंट नंबर टू में ये लिखना, ठीक है, मैं बोल रही हूँ, मैं डिक्टेट कर रही हूँ, ये तुम खुद कॉपी में लिखोगे। Some of the solids dissolve in water endothermically, some of them dissolve in water exothermically. ये point number two. Point number three लिखना, according to Le Chatelier's principle, ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट मतलब according to Le Chatelier principle comma उसके नीचे लिखना इफ रिएक्शन इज एक्सोथर्मिक, ठीक है, देन, देन, uh, टेम्परेचर, नहीं रुको, हाँ हाँ लिखना देन सोल्यूबिलिटी का इनवर्स रिलेशनशिप है किसके साथ, आप लोगों के किसके साथ, सोल्यूबिलिटी का इनवर्स रिलेशनशिप है किसके साथ, टेम्परेचर के साथ। फिर उसका बी पॉइंट बनाना, if reaction is endothermic then solubility का डायरेक्ट रिलेशनशिप है। सिंबल लिखना, सिंबल डायरेक्ट का इनवर्स का, पूरी स्टेटमेंट मत लिखना। तीन पॉइंट हो गए। अब चौथे पॉइंट में हमको एग्जाम्पल देना है। अब मैंने तुमसे क्या कहा कि चार्ट बना लेना एग्जाम्पल का कि कौन से एंडो वाले हैं कौन से एक्सो वाले हैं, तो दो दो एग्जाम्पल दोनों के दे देना। जैसे कि मेरे को एक याद है N A N O three और दूसरा मुझे याद है आप लोगों का कौन सा के सी एल, उसमें लिखना N A N O three K C L dissolves in water, ठीक है, बाय एंडोथर्मिकली। फिर लिखना therefore when we increase temperature solubility of these salt increases. ऐसा मतलब जितना टेम्परेचर बढ़ाओगे उतना ज़्यादा सोल्यूबल होंगे। फिर नेक्स्ट पॉइंट में क्या लिखना, सी ए सी एल टू और वो एक L I two S O four वाला example, dissolves in water exothermically, so therefore when you increase temperature solubility of the salt decreases in water. ठीक है, दो दो एग्जाम्पल काफ़ी है। अच्छा, अब एक और चीज़ जो तुम्हें पांचवें पॉइंट में बनानी है वो बनाना है ग्राफ। अब ये ग्राफ कहाँ से आ गया, ये देखो, ये ग्राफ आपको ऊपर ऑलरेडी आपकी टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है। कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है, ये रहा। ये ग्राफ आपको बनाना है। बट ये ग्राफ क्या ऐसा ही हूबहू बनाना है? देखो बहुत ही सिंपल है। वाई एक्सेस लेना, एक्स एक्सेस लेना, इधर टेम्परेचर लिख देना डिग्री सेल्सियस में, यहाँ पे लिख देना सॉल्युबिलिटी, खत्म। और इधर पे, इधर पे भी एक एक्सेस बना लेना। अब देखो ग्राफ में हर कुछ तुम एग्जैक्टली वैसे का वैसा बनाना ज़रूरी नहीं है। सबसे दिख रहा है कि के एन ओ थ्री सबसे ऊपर है और सबसे नीचे से शुरू किया है, तो एक ग्राफ बना लो सबसे नीचे से शुरू करता हुआ सबसे ऊपर, और यहाँ बाजू में लिख देना के एन ओ थ्री बराबर। और जैसे साफ साफ दिख रहा है कि एन ए सी एल जो है वो बस थोड़ा सा ऊपर है के एन ओ थ्री से, और लेकिन एकदम स्ट्रेट है, तो यहाँ पे बना देना एन ए सी एल, ठीक है, फिर एक आधी का और देख लो कि N A N O three K N O three से थोड़ा सा नीचे, बस ऐसे दो तीन जो तुम्हें अच्छे लगते हैं, है ना, जैसे दो तीन तुम्हें जो अच्छे लगते हैं उनको तुम बना लेना अपने आंसर में। पूरा हूबहू वैसे ही का वैसे ही ग्राफ उतारने की आपको ज़रूरत नहीं है, हूबहू नहीं, जो एक या दो तुम्हें अच्छे लगते हैं उन एक या दो को तुम देख लो और उसको ग्राफ में बना दो। इससे तुम जो अपना पेपर लिखोगे उसका जो प्रेजेंटेशन है बहुत ही अच्छा जाएगा। इस आंसर को टारगेट वगैरह से मत देखना बिल्कुल भी, कैसा उन्होंने लिखा है मत करना वाली चीज़। खैर नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन तो और कोई है नहीं, बाकी तो हमने सब मार्क कर लिया। इवन तुम देखो तुम्हारी पूरी टेक्स्ट बुक में स्टेट हेनरी लॉ करके कहीं कोई क्वेश्चन नहीं है, बल्कि तुम खुद सोचो कि हेनरी लॉ, ऐसा सोचो भी मत, अगर थोड़ा सा प्रीवियस पेपर्स अगर तुम देखोगे तो तुम्हें मिल जाएगा हेनरी लॉ का डेमोन्स्ट्रेशन विथ हेनरी लॉ का एग्जाम्पल आपको कई बार बोर्ड्स में पूछा जा चुका है। तो इससे ये शिक्षा मिलती है कि अगर कोई चीज़ टेक्स्ट बुक के पीछे नहीं लिखी हो, it doesn't means कि वो नहीं आएगी, वो आएगी भाई, वो क्यों नहीं आएगी, ठीक है। तो ये हो गया। अच्छा, एक आखिरी क्वेश्चन, उसके बाद हम इस मार्किंग को ओवर करते हैं। वो ये कि तुम्हें ये लिखना है, draw the graphical representation of solubility with temperature. Question बना के लिखना अलग से, draw the graphical representation of solubility with temperature. तो जैसा कि मैंने बताया, दो तीन सॉल्ट्स बना दो, वो काफ़ी है, ठीक है, ज़्यादा बनाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। दो तीन बना दो, कुछ स्ट्रेट लाइन वाले बना लो, कोई बहुत ऊपर ऊपर जाते हो खत्म। और ये जो टेम्परेचर की वैल्यू, ये सॉल्युबिलिटीज़ की वैल्यू आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है, ये डेटा आपको याद रखने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं, फालतू है वो डेटा। खैर, ये आपका क्वेश्चन बना लेना। दूसरी चीज़, मैंने कैसा है मार्किंग कराई कि कौन कौन से फैक्टर्स सोल्युबिलिटी को अफेक्ट करते हैं, जिसमें मैंने तीनों बताए, बट अगर तुम्हें तीनों फैक्टर्स एक साथ नहीं पूछे गए, सिर्फ टेम्परेचर का पूछा गया, जो कि टेम्परेचर का ही पूछा जाता है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टेम्परेचर वाला ही फैक्टर होता है, क्योंकि प्रेशर वाला फैक्टर तो बेसिकली हेनरी लॉ में आ जाता है, है ना, प्रेशर वाला फैक्टर तो बेसिकली हेनरी लॉ में आ जाता है। जैसा भी टेक्स्ट बुक में कैसा सिर्फ टेम्परेचर वाला पूछा, तो आपको सिर्फ टेम्परेचर लिखना है। ये नेचर ऑफ सॉल्वेंट और सॉल्यूट ये जनरली नहीं पूछेगा, हाँ प्रेशर वाला पूछ सकता है, जैसे अलग से टेम्परेचर का पूछा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन बनाओ, एक्सप्लेन द इफेक्ट ऑफ, ठीक है, क्वेश्चन अपना कैसा बनाना है आपको, यहाँ पे क्वेश्चन बना लेना कि explain the effect of pressure, effect of pressure on solubility. अब अगर सिर्फ प्रेशर का पूछे तो जो मैंने मार्किंग कराया है point one, point two, point three, सिर्फ इतना लिख के मत आ जाना, जब वो तीनों एक साथ पूछता है तो उतना लिखना, बट अगर सिर्फ प्रेशर पे फोकस किया जाए तो तीनों लिखना। तीनों को लिख लेने के बाद, ठीक है, उसके बाद ये हेनरी लॉ का स्टेटमेंट लिखना, फॉर्मूला लिखना और वेयर वगैरह ये सब, ये सब करने के बाद ही खत्म करोगे। और एग्जाम्पल के नाम पे सी ओ टू का सॉफ्ट ड्रिंक वाला एग्जाम्पल दे सकते हो, ठीक है, वगैरह वगैरह। तो ऐसे केस में यहाँ पे हमने इफेक्ट ऑफ प्रेशर वाली अगर अलग से पूछा गया तो क्या इतना लिखना है वो बातचीत कर ली, और अगर बाकी सारे फैक्टर्स के पूछ, साथ पूछा जाए तो कितना लिखना है हमने ये मार्किंग कर ली, ठीक है। तो ये तुम्हारे आज की मार्किंग है। यहाँ पे हम लोगों का ये सोल्यूशंस वाला चैप्टर ओवर होता है। अब हम लोग हमारे नेक्स्ट चैप्टर मूव करेंगे, दैट इज केमिकल काइनेटिक्स।